खेत में जब किसान बीच को डालता है तो अपने आपसे में क्रॉप के साथ साथ खर्पतवार भी आ जाता है और खर्पतवार को अगर सही समय में किसान नहीं निकालता है तो उपज रुक जाती है उसके में क्रॉप की और जो में क्रॉप का जो साइज बढ़ने का होता है वो तो अगर आपने सही समय में negative thoughts को बार-बार सोचना बंद नहीं किया तो एक दिन subconscious mind में negative thoughts का ही दब-दबा होगा और आपकी personality वैसी ही हो जाएगी, आपका success के तरफ बढ़ने का जो रास्ता है वो block हो जाएगा, stop हो जाएगा तो किसान weeds को हटाने के लिए weedy side का spray करता है, छिड़काव करता है जिससे weeds अपने आप से जो खरपतवार है या तो वो जल जाते हैं या तो मर जाते हैं तो यहाँ पर subconscious mind से negative thoughts को हटाने के लिए क्या है weedy side? दो ही चीज़े है, hope ono-pono prayer और positive affirmation जितना जादा इन दोनों का छिड़काव आप करते रहेंगे, अपने subconscious mind में उतनी जल्दी negative thoughts जल जाएंगे या तो मर जाएंगे कुछ समझे आप? तो we decide को क्यों करते रहें, hope ono-pono prayer और positive affirmation Thank you, wish you well